लोग सबा चुनाओं से पहले केजरिवाल ने किया कुछ ऐसा कि होने लगी पूरे देश में केजरिवाल की तारीष जीहां आपको बता दे कि आम आदमी पार्टी के सैयोजक और दिल्ली के मुखमंतरी अर्विन केजरिवाल ने अंतराष्टिय अस्तर पर जाकर खिलाडियों ने जिसने मेडल हासिल किया है उन लोगों को आज केजरिवाल ने सम्मानित किया इस दोन अर्विन के जिर्वाल ने खिलाणियों से बातचित भी की साथी साथ अर्विन के जिर्वाल ने कहा कि सभी खिलाणियों को देश का नाम रौसन करने के लिए बहुत बहुत बधाई आपने इस मुकाम को हासिल करने के लिए बहुत से त्याग किये हैं इस्तियाग की मैं प्रसंसा करता हूँ हमारे देश में चाहे लोगों का आपस में कितना भी ज़्यादा मदवेदो लेकिन आप जब मेडल जीतते हैं और तिरंगा हाथ में लेकर लहराते हैं और राश्रिगान बजता है तब सभी अपने मदवेद भूल जाते हैं और सभी एक साथ खड़े होकर गर्व से भर जाते हैं अब आईए पहले सुनते हैं कि अर्विन के जवाल ने क्या कुछ कहा है होल कंट्री इस प्राउड ऑफ यू जैसे अभी और मैं कोचेज को भी बहुत वाफ दधाय देता हूं कि आप लोगों ने इतने अच्छी कोचिंग करके और एक तरह से हीरे को तराशने का काम किया है जैसे अभी अतीशी ने कहा कि जब आप वहाँ पे मेडल जीतते हैं तो अपने देश के अंदर हम आपस में चाहे जितनी मर्जी एक दूसरे से लड़ाई कर रहे हूं लेकिन जब आप वहाँ पे खड़े होके तिरंगा लहराते हैं और वहाँ पे सारी दुनिया के सामने राश्टरगान बज़ता है तो सारा देश जो है वो एक साथ खड़ा हो जाता है अपने सारे डिफरेंस को बुलाके और तालियां बजाता है आप लोगों के लिए और गर्व महसूस करता है कि हमारे लड़के ने हमारी लड़की ने देश का नाम रोशन किया है आप इसी तरह से आगे बढ़ते रहें ऐसी हमारी मनोकामना है मैं समझ सकता हूं कि आप लोगों का बहुत संघर्ष रहा ये मुकाम इतनी आसानी से नहीं पाया जा सकता बहुत आप लोगों ने संघर्ष किया बहुत आप लोगों ने त्याग किया तपस्या की तब ये हास तो सुना अपने किस तर अर्विन के जिवाल ने सभी खिलाणियों का उत्साव वर्दन करते हुए उनके त्याग और उनके महनत की प्रसंसा की। जिन लोगों ने ब्रॉंच माइडल हासिल किया है उन्हें 50 लाक रुपए का सम्मान रासी देखकर सम्मानित किया। फिलाल आप इस खबर के बारे में क्या सोचते और समझते हैं हमें कमेंट करकर ज़रूर बताएं। और इसी तरह की खबर देखते रहने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले। आपके लिए निजरूम से अमन बरडियार के रिपोर्ट।